Hello everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit. और आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि है Gallantry Awards 2021 यानी कि वीरता पुरस्कार 2021। और ये एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे कि सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, और यदि आप एग्जामिनेशंस की बात भी ना करें तो as a citizen of India हमको ये पता होना चाहिए कि किन लोगों ने हमारी सुरक्षा के लिए अपने प्राणों की परवाह ना करते हुए अपने प्राण न्यौछावर किए हैं। ओके, तो आज जो भी पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे ये सभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, सो प्लीज़ कॉन्सेंट्रेट होकर बैठिए और सभी पॉइंट्स को अच्छे से समझिए। और चलिए देखते हैं कि 2021 में किन लोगों को कौन-कौन से पुरस्कार दिए गए। And before starting subscribe and bell icon पर क्लिक करना मत भूलिए और ऑल नोटिफिकेशन को एक्टिव कर लीजिए जिससे कि आपको आगे आने वाली इसी टाइप की most important GK and current affairs से related videos time to time मिलती रहे और आपका जीके के पोर्शन पर अच्छा कंट्रोल रहे जिससे कि आप अपने एग्जामिनेशंस में अच्छा स्कोर कर सकें। ऑलराइट, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Gallantry Awards के बारे में कुछ जान लेते हैं। 26 जनवरी 1950 को ये एस्टेब्लिश हुए थे और 15 अगस्त 1947 से ये इफेक्ट में थे। और Gallantry Awards टू टाइप्स के होते हैं, एक वॉर टाइम टाइप के होते हैं और एक पीस टाइम टाइप के होते हैं। वॉर टाइम में हाईएस्ट गैलेंट्री award होता है Paramvir chakra, उसके बाद Mahavir chakra and then Vir chakra. और peace time highest gallantry award की बात करें तो इनमें सर्वोच्च award होता है Ashok chakra, then Kirti chakra and then Shaurya chakra. Paramvir chakra दुश्मन की प्रेजेंस में आदम्य साहस और extraordinary valour and bravery show करने के लिए दिया जाता है। और Mahavir chakra एनिमी की प्रेजेंस में कॉन्स्पिशियस गैलेंट्री एंड अदम्य साहस शो करने के लिए दिया जाता है। और ये लैंड, सी एंड एयर तीनों में, यानी कि तीनों फोर्सेस के द्वारा, army, navy and air force, इन तीनों के द्वारा असाधारण बहादुरी एंड अदम्य साहस के लिए ये अवार्ड्स दिए जाते हैं। अब चलिए देखते हैं कि 2021 में कौन-कौन से अवार्ड्स किन-किन लोगों को दिए गए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए Gallantry Awards में second highest gallantry award which is Mahavir Chakra, जो कि वॉर टाइम का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन award है, ये कर्नल बी Santosh babu को पोस्टमसली दिया गया है और ये 16 बिहार रेजिमेंट के थे। और इनको ये award ईस्टर्न लद्दाख में चाइना के अगेंस्ट गलवान वैली में चाइनीज ट्रूप के साथ में अदम्य साहस और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्रेवरी शो करने के लिए दिया गया है। और इनको ये award पोस्टमसली यानी कि मरणोपरांत दिया गया है। और जिस ऑपरेशन को ये लीड कर रहे थे उस ऑपरेशन का नाम है स्नो लेपार्ड। ऑलराइट, और वॉर टाइम award में Vir chakra की बात करें तो इस बार ये टोटल 5 लोगों को दिया गया है, जिनमें से कि नायब सूबेदार नुदुराम सोरेन को ये award पोस्टमसली दिया गया है, यानी कि मरणोपरांत दिया गया है। और ये 16 बिहार रेजिमेंट से थे और इनको ईस्टर्न लद्दाख के गलवान वैली में चाइनीज ट्रूप्स के against under operation snow leopard में आदम्य साहस और अपने प्राणों की परवाह न करते हुए चाइनीज ट्रूप के साथ में संघर्ष में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्रेवरी दिखाने के लिए और अपने प्राणों को न्यौछावर करने के लिए इस award से सम्मानित किया गया है। यह है नायब सूबेदार नुदुराम सोरेन। और इस award को पाने वाले दूसरे वीर पुरुष हैं हवलदार के पलानी। इनको भी ये award पोस्टमसली यानी कि मरणोपरांत दिया गया है और ये 81 फॉरवर्ड रेजिमेंट से थे और इनको भी under operation snow leopard Chinese troops के साथ में हुए संघर्ष में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेलर और ब्रेवरी शो करने के लिए इस award से सम्मानित किया गया है। ये है हवलदार के पलानी और इनको ये award पोस्टमसली दिया गया है। और वीर चक्र पाने वालों में अगला नाम है हवलदार तेजिंदर सिंह का। ये थ्री मीडियम रेजिमेंट से थे और इनको भी ईस्टर्न लद्दाख में गलवान वैली में चाइनीज ट्रूप्स के अगेंस्ट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेलर और आदम्य साहस के लिए इस award से सम्मानित किया गया है। और वीर चक्र पाने वालों के नाम में अगला नाम है नायक दीपक सिंह जी का। इनको भी ईस्टर्न लद्दाख के गलवान वैली में चाइनीज ट्रूप्स के अगेंस्ट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेलर और आदम्य साहस दिखाते हुए अपने प्राण न्यौछावर करने के लिए इस award से सम्मानित किया गया है। और ये Army मेडिकल कोर 16 बिहार के थे। देखिए, इन्होंने काफ़ी सारे सोल्जर्स को बचाने में अहम योगदान दिया था, ये मेडिकल टीम के हिस्सा थे। ओके, ये है नायक दीपक सिंह और इनको ये award पोस्टमसली यानी कि मरणोपरांत दिया गया था। और वीर चक्र पाने वाले पांचवें शख्स हैं सिपाही गुरतेज सिंह। इनको भी ईस्टर्न लद्दाख के गलवान वैली में चाइनीज ट्रूप्स के अगेंस्ट अपने प्राण न्यौछावर करने और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेलर और आदम्य साहस शो करने के लिए ये award दिया गया है। और ये थ्री पंजाब से थे। और देखिए, वीर चक्र के ये पांचों awards under operation snow leopard जो कि ईस्टर्न लद्दाख में जून 2020 में चाइनीज ट्रूप्स के अगेंस्ट गलवान वैली में हुई झड़प में जो सोल्जर्स शहीद हुए थे, ये सभी वो सोल्जर्स हैं, इनको वीर चक्र से सम्मानित किया गया है। और peace time highest gallantry awards में सेकंड हाईएस्ट Gallantry Award है Kirti chakra, और ये इस बार दिया गया है सूबेदार संजीव कुमार जी को, और ये इनको पोस्टुमसली यानी कि मरणोपरांत दिया गया है। और ये फोर पैरा स्पेशल फोर्सेस के थे। और देखिए, जम्मू कश्मीर के कैरन सेक्टर में आतंकवादियों की इंफॉर्मेशन मिलने पर इनको वहां पर हेलीकॉप्टर के द्वारा एक स्क्वाड के साथ में वहां पर ड्रॉप किया गया था और ये उस स्क्वाड के लीडिंग कमांडर थे। तो आतंकवादियों के साथ में हुई झड़प में उनको मारने में ये वहां पर शहीद हो गए थे और उसके लिए इनको पीस टाइम के second highest gallantry award Kirti chakra से सम्मानित किया गया है। और ये एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड जो एक फोर्स होती है, बहुत ही हाई ऑर्डर की एक फोर्स होती है इंडिया की, इसमें भी ये सर्व कर चुके हैं। ओके, ये है सूबेदार संजीव कुमार, इनको Kirti chakra से सम्मानित किया गया है पोस्टमसली यानी कि मरणोपरांत। And peace time gallantry awards में थर्ड हाईएस्ट Gallantry Award की बात करें तो ये है Shaurya chakra और 2021 में ये award दिया गया है मेजर अनुज सूद को पोस्टुमसली यानी कि मरणोपरांत। और ये 21 राष्ट्रीय राइफल्स के गार्ड से थे। और देखिए मई 2020 में जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में आतंकवादियों के मिलने की सूचना पाने पर एक सस्पेक्टेड हाउस में जहां पर आतंकवादी थे वहां पर इन्होंने घेराबंदी की और उनको मारने में वहां पर इन्होंने अपनी जान की परवाह न करते हुए और आतंकवादियों को पकड़ने और गोलीबारी में इन्होंने अपने प्राण न्यौछावर किए। तो इसके लिए इनको इंडिया के पीस टाइम गैलेंट्री अवार्ड्स में third highest gallantry award Shaurya Chakra से मरणोपरांत सम्मानित किया गया है और यह है मेजर अनुज सूद। और 2021 में Shaurya chakra पाने वाले अगले शख्स हैं राइफलमैन प्रणब ज्योति दास और ये सिक्स असम राइफल्स से हैं और इनको साउथ अरुणाचल प्रदेश में मिलिटेंट्स के साथ में गोलीबारी में इन्होंने अपने प्राणों की परवाह न करते हुए आदम्य साहस का परिचय दिया, तो उसके लिए इनको Shaurya chakra award से सम्मानित किया गया है। यह है राइफलमैन प्रणब ज्योति दास। और Shaurya chakra पाने वालों के नामों में अगला नाम है पैराट्रूपर सोनम शेरिंग तमांग का और ये फोर पैरा स्पेशल फोर्सेस से हैं। ओके, और देखिए अप्रैल 2020 में जम्मू कश्मीर के कैरन सेक्टर में आतंकवादियों की सूचना मिलने पर इनके एक स्क्वाड को हेलीकॉप्टर के साथ में वहां पर ड्रॉप किया गया था, जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया है सूबेदार संजीव कुमार के साथ में। तो वहां पर इन्होंने आतंकवादियों के साथ में अपने प्राणों की परवाह न करते हुए आदम्य साहस का परिचय दिया और उसके लिए इनको Shaurya chakra से सम्मानित किया गया है। तो यह है Army यानी कि सेना को मिलने वाले गैलेंट्री अवार्ड्स। अब बात करते हैं कि इनके अलावा पुलिस फोर्सेस में किन किन लोगों को कौन कौन से अवार्ड्स दिए गए। तो पीस टाइम गैलेंट्री award में हाईएस्ट गैलेंट्री award Kirti chakra की बात करें तो ये दिया गया है चार लोगों को और ये award पाने वाले नाम हैं श्री पिंटू कुमार सिंह, इनको ये award पोस्टुमसली दिया गया है और ये CAPF के इंस्पेक्टर थे। और श्री श्याम नरेंद्र सिंह यादव जी को भी ये award पोस्टुमसली दिया गया है और ये जम्मू कश्मीर पुलिस के हेड कांस्टेबल थे। और श्री विनोद कुमार जी को ये award पोस्टुमसली यानी कि मरणोपरांत दिया गया है और ये CAPF के एक कांस्टेबल थे। और इनके अलावा श्री राहुल माथुर जी को इस award से सम्मानित किया गया है और ये CAPF के डेप्यूटी कमांडेंट थे और ये CAPF की क्विक एक्शन टीम के पार्ट थे। ऑलराइट, और देखिए इनमें से ये शुरू के तीन जो शख्स हैं यानी कि श्री पिंटू कुमार सिंह एंड श्याम नरेंद्र सिंह यादव एंड विनोद कुमार जी को, इनको जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में एक घर में आतंकवादियों के मौजूद होने की इंफॉर्मेशन मिलने पर सर्च ऑपरेशन में उस घर की घेराबंदी करने पर आतंकवादियों के साथ में गोलाबारी में इन तीनों लोगों ने अपने प्राणों की परवाह ना करते हुए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेलर और आदम्य साहस का परिचय दिया और ये आतंकवादियों से लड़ते हुए शहीद हो गए। देखिए ये एक जॉइंट ऑपरेशन था Army, CAPF and Jammu Kashmir police का। तो इन चार लोगों को जो कि पुलिस फोर्सेस से हैं, इनको 2021 में Kirti chakra से सम्मानित किया गया है। अब देखते हैं कि Shaurya chakra किन किन लोगों को दिया गया है।
तो देखिए ये award श्री अरशद खान, श्री गुलाम मुस्तफ़ा बारह, श्री नसीर अहमद कोली एंड श्री बिलाल अहमद मैगरे, इन चार वीरों को ये award पोस्थुमसली यानी कि मरणोपरांत दिया गया है। और अरशद खान जी जम्मू कश्मीर पुलिस के एक इंस्पेक्टर थे एंड गुलाम मुस्तफ़ा बारा जम्मू कश्मीर पुलिस के एसजीसीटी यानी कि selection grade constable and Naseer Ahmad Kohli ये जम्मू कश्मीर पुलिस के कांस्टेबल एसजीसीटी एंड बिलाल अहमद मैगरे ये जम्मू कश्मीर पुलिस के स्पेशल पुलिस ऑफिसर थे। ओके, और देखिए इनमें अरशद खान जी को जून 2019 में जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में ऑक्सफोर्ड प्रेजेंटेशन स्कूल के पास में जैश ए मोहम्मद के आतंकवादियों के द्वारा सुसाइड बॉम्बिंग के प्लान को नाकाम करने के लिए अपनी जान की परवाह न करते हुए आतंकवादियों के पास में जाकर उनसे लोहा लिया और उनमें से मेन आतंकवादी को मारा। ऐसा करते हुए इन्होंने अपने प्राण न्यौछावर कर दिए और ये शहीद हो गए। तो इनके ऐसे अदम्य साहस के लिए 2021 में Shaurya chakra से इनको पोस्थुमसली सम्मानित किया गया है। और इसके बाद के जो तीन लोग हैं, गुलाम मुस्तफ़ा बारा, नसीर अहमद कोली एंड बिलाल अहमद मैगरे, तो इनको जम्मू कश्मीर के हंदवाड़ा में बाबा कुंड विलेज में आतंकवादियों के एक घर में उपस्थित होने की सूचना मिली थी और इन्होंने उस घर की घेराबंदी करी थी। और वहाँ पर जब ये उनके करीब गए तो वहाँ पर लड़ाई में, गोलीबारी में इन्होंने अपनी जान की परवाह न करते हुए आदम्य साहस का प्रदर्शन किया और ये सभी वहाँ पर शहीद हुए। ओके, तो इनके एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेलर एंड बहादुरी के लिए इस award से सम्मानित किया गया है। तो ये हैं 2021 में मिलने वाले सभी इंपॉर्टेंट Gallantry Awards जो कि सभी एग्जामिनेशंस के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं और आपको ये पता होने चाहिए। और देखिए सभी एग्जामिनेशंस में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जैसे कि Bharat Ratna, Miss World, Miss Universe, Padma Vibhushan, Khel Ratna, Filmfare awards etcetera, इन सभी टॉपिक्स पर हम वीडियोस ऑलरेडी बना चुके हैं। यदि वो आपने अभी तक नहीं देखी हैं तो जरूर देखिए। एंड इसी टाइप के most important GK and current affairs से related topics time to time पाने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए एंड ऑल नोटिफिकेशंस को एक्टिव कर लीजिए, जिससे कि आपको आगे आने वाली सभी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहें। और आपके लिए एक क्वेश्चन है कि 2021 में महावीर पुरस्कार किसको दिया गया है। ऑलराइट, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। यदि आपने वीडियो को अच्छे से देखा है और सभी पॉइंट्स को अच्छे से समझा है तो आप इस क्वेश्चन का जवाब बड़े आसानी से दे देंगे। और एंड स्क्रीन पर जो ये वीडियोस आपको शो हो रही हैं, ये वीडियोस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनको अपने एग्जामिनेशंस में जाने से पहले जरूर देखिए। एंड आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव एंड वैल्यूएबल लगी होगी, और यदि अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए एंड कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Alright, and all the best for your examinations and that's all for today. Bye bye.